लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि किस तरीके से कुछ मेडिसिन्स हैं जो हम आसानी से चार्ट के माध्यम से Viral Fever के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो लास्ट में हम लोगों ने hot, thirsty and thirstless medicine को देखा था। आगे उन्हीं मेडिसिन्स के चार्ट को हम आज देखने वाले हैं। तो वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Morning Mantra में। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। सो वेलकम बैक फीवर के चार्ट के लिए हमने लास्ट के एपिसोड में देखा कैसे Viral Fever हम लोगों को आता है, क्या सिम्टम्स हैं उसके, high grade fever, headache, body ache, dryness of mouth, dryness of mouth के साथ में सोर थ्रोट, ये चार सिम्टम मेनली हमें मिलते हैं। तो इसके लिए हमने कुछ रेमेडीज़ देखी थी जिस, जिसमें aconite, arsenic, belladonna, bryonia, china, ignatia और कई सारी रेमेडीज़ थी। तो इनके लिए हमने एक चार्ट बनाया था जिसमें हमने हॉट और चिली रेमेडीज़ को अलग-अलग किया था और हमने एक-एक करके लिया था। सबसे पहले ली थी हॉट रेमेडीज़, तो हॉट में ब्रायोनिया, लैकेसिस, लाइको, ओपियम, पल्स और सल्फर को हमने थर्स्टी और थर्स्टलेस में देखा था। तो आज हम देखने वाले हैं इसके आगे चिली रेमेडीज़ को। तो चिली रेमेडीज़ में हमारे पास हैं aconite, arsenic, belladonna, china, ignatia, nux moschata, nux vomica, phosphorus, phosphoric acid, sepia and stramonium. ये कुछ रेमेडीज़ हैं जो आपको अगर पेशेंट Viral Fever लेके आता है और चिली फील करता है। अब समस्या हमारे पास ये आती है कि हॉट में, हॉट वेदर के अंदर चिली कहाँ फील करेगा। अक्सर हमारे साथ थर्मल में ये प्रॉब्लम होती ही होती है, specially in the rural belt, कि जब भी हम रूरल पेशेंट को देख रहे हैं वहाँ पर या तो अगर समर सीज़न है तो पेशेंट हॉट दिखेगा, इवन ये आपको शहरों में भी मिलेगा, या फिर विंटर सीज़न है तो पेशेंट चिली मिलेगा। लेकिन थर्मल यहीं पे ही हमें पहचानना होता है कि कैसे वो पहले से अलग है। अगर आजकल के सीज़न, समर सीज़न के अंदर कोई व्यक्ति आकर के ये कहे कि अगर पंखा चलता है तो मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगता, या कूलर के आगे अगर मैं बैठा हूँ तो मुझे उसके आगे से हटने का मन करता है, थोड़ी देर तो अच्छा लगता है लेकिन फिर हटने का मन करता है, या मेरी तकलीफ़ें बढ़ जाती हैं, या फिर वो कहे कि एसी, कूलर या पंखे में मुझे ठंड महसूस होती है, वो खुद बोलेगा ठंड महसूस होती है, या फिर वो कहेगा कि इसकी, इनके साथ में मुझे कुछ ओढ़ने के लिए या चादर कवर करने के लिए चाहिए होती है। ये सभी आपको इंडिकेट करेंगे कि पेशेंट का थर्मल चिली है।
तो थोड़ा सा दिमाग और थोड़ा सा ध्यान देना होता है, पेशेंट की चिली और हॉट आसानी से निकल आते हैं। तो अगर आपने इस तरीके से ग्रुप ऑफ रेमेडीज़ को अलग कर लिया तो फिर हमें सिर्फ देखना है इसकी थर्स्ट को। तो अगर इसके साथ में पेशेंट मिलता है थर्स्टी, तो हमारे पास ये रेमेडीज़ बचती हैं: aconite, arsenic, belladonna, China, nux vomica, phosphorus, phosphoric acid and stramonium. चलिए एक एक करके रेमेडीज़ को देख लेते हैं कि कैसे अलग-अलग हम डिफ्रेंशिएट या डिफरेंशियली डायग्नोज कर पाएंगे कि ये पेशेंट किस चीज़ का है। पहली रेमेडी जो हमारे सामने है that is एकोनाइट। अगर एकोनाइट इस तरह के Viral Fever में आपके साथ आती है तो चिली और थर्स्टी होने के साथ-साथ उसमें फियर, फ्राइट और एंशियसनेस फॉर डेथ मिलेगा ही मिलेगा। उसको लगेगा कि ऐसा होने वाला है कि मैं इस बीमारी के साथ यहीं ख़त्म हो जाऊंगा। इसके अलावा जब आप चेक करेंगे माउथ को तो टंग मिलेगी वाइट कोटेड और गम्स मिलेंगे इन्फ्लेम्ड। चारों तरफ गम्स होंगे लाल लाल और टंग होगी वाइट कोटेड, जैसे एंटीम क्रूड में मिलती है। इसके अलावा वो एक फीलिंग बताएगा कि जब भी वो कुछ पीता है या खाता है तो कॉन्स्ट्रिक्शन फील होता है गले के अंदर, थ्रोट में कॉन्स्ट्रिक्शन फील होता है। अगर ये सारी चीज़ें मिल रही हैं, इसके साथ में पेशेंट रेस्टलेस, एंजाइट, एंशियस है, तो पेशेंट एकोनाइट का ही है। इसके बाद जो रेमेडी आती है वो आती है आर्सेनिक। आर्सेनिक जैसे कि मैंने पिछली बार भी बताया था, एवोटा ग्रुप की मेडिसिन है। Angry when oblige to answer, ज़्यादा इससे क्वेश्चनिंग करोगे तो ये इसको चिढ़ महसूस होती है, इरिटेशन स्टार्ट होता है। एंशियस एंड रेस्टलेसनेस इसके अंदर भी है, लेकिन इसकी एंजाइटी, एंजाइटी बहुत हद तक ऐसी उस पे है, इसमें डेथ का फियर नहीं बनता, लेकिन एंजाइटी बनती है कि कब तक ऐसा रहेगा, कब तक मैं ये ठीक नहीं होऊंगा, इस तरह की एंजाइटी रहती है। साथ में ये पानी पीता है सिप्स में, जब भी इसको प्यास लगेगी थोड़ा सा पानी पिएगा, ज़्यादा नहीं पी पाता है। और इसको गर्म चीज़ों की डिज़ायर होती है कि गर्म दूध मिले, गर्म चाय मिले, इस तरह की चीज़ें इसको पीने का मन करता है। ठंडी चीज़ों का बिल्कुल एवर्जन होता है। तो अगर ये सारे सिम्टम लेके आता है तो पेशेंट है आर्सेनिक का। नेक्स्ट मेडिसिन जो हमारे पास है that is belladonna. Belladonna को पहचानने के लिए पहले से ही आपको दिखने लगेगा पेशेंट थोड़ा सा reddish and bluish red face का दिखेगा। जब भी उसको हाई ग्रेड फीवर आएगा तो चेहरा उसका लाल या ब्लूइश रेड हो जाएगा। इसके साथ में आप उसकी टंग देखेंगे तो रेड होंगी एज पे, बिल्कुल फायरी रेड होगी ऑन एजेस पे। और थ्रॉट इसके अंदर भी कॉन्ट्रैक्टेड कॉन्स्ट्रिक्टेड मिलेगा, साथ में स्पाजम आएंगे, अचानक फंदे लगेंगे, गले में कुछ भी खाओगे तो फंदा लगेगा। पेन के साथ साथ इसमें इस तरीके की एक्टिविटी मिलेगी और पेशेंट बहुत ही इरिटेबल होगा, ज़्यादा देर तक आपके सामने बैठना भी पसंद नहीं करेगा। ऐसा कुछ मिलता है तो श्योर शॉट ये बेलाडोना का पेशेंट है। इसके बाद अगली रेमेडी इसी ग्रुप में आती है चाइना की। तो चाइना अगर Viral Fever के अंदर चिली थर्स्टी लेके आता है और चाइना हमें ढूंढना है तो सबसे पहली चीज़ इसमें मिलेगी आपको वीकनेस। वीकनेस जो बहुत ही जल्दी इसके अंदर बन जाएगी, एक दो, एक दो घंटे के अंदर जैसे ही फीवर इसके अंदर आएगा। और डिज़ायर फॉर फ्रूट, ये फ्रूट्स की डिज़ायर करेगा, अलग-अलग फ्रूट्स चाहिए होंगे। एंड एवर्जन टू टच, जाहिर सी बात है जब भी आप उसका फीवर चेक करने के लिए, उसको चेक करने के लिए, टेस्ट करने के लिए उसको टच करना चाहोगे तो वो बिल्कुल पसंद नहीं करेगा। इसके साथ अगर उसके माउथ के अंदर एग्जामिनेशन करोगे तो टंग उसकी कोटेड मिलेगी, येलोइश भी हो सकती है, वाइटिश भी हो सकती है, बट कोटेड मिलेगी। साथ में टेस्ट जो होगा माउथ का वो कड़वा होगा, बेटर होगा। तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी आपको चाइना में। नेक्स्ट मेडिसिन जो हमारे पास है that is nux vomica. Nux vomica again अवोटा group की मेडिसिन है। Angry when oblige to answer, आप जब भी क्वेश्चन करेंगे तो ये इरिटेबल होगा। इरिटेबिलिटी इतनी ज़्यादा है कि लाइट एंड साउंड से भी एग्रावेशन है, जरा सी लाइट तेज होगी, साउंड तेज होगा तो इस दिक्कत बढ़ जाएगी। चेहरे का, जब गले का इसका एग्जामिनेशन करोगे तो इसके अंदर उवला रेड एंड स्वेलन दिखेगा। इसके साथ में इसको जो पेन है वो गले का स्टिचिंग पेन होगा जो इसका ऊपर तक उठेगा। इसके बाद नेक्स्ट रेमेडी हमारे पास में है that is phosphorus. Phosphorus जब भी आपके पास आएगा तो यूजुअली जैसे हम देखते ही हैं कि बहुत टॉकेटिव होता है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा। इसके हाथ पांव ठंडे मिलेंगे, क्रेविंग फॉर कोल्ड ड्रिंक्स आपको साथ में ये दिखाएगा, ठंडी ठंडी चीज़ों का मन करेगा, आइसक्रीम बहुत मांगेगा, जितना फीवर तेज होगा उतनी ज़्यादा ठंडी चीज़ों की डिज़ायर करेगा। साथ में जब आप इसका माउथ एग्जामिनेशन करोगे तो टंग इसको रेड मिलेगी और ब्लीडिंग ऑफ गम्स मिलेगा, थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग मिलती रहे मुंह से, और गले में आपको दिखेगा कि कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग हो रही है, that is phosphorus. इसके बाद नेक्स्ट रेमेडी जो देखते हैं हम that is phosphoric acid. Phosphoric acid आपको जब भी फीवर के अंदर मिलेगी तो क्रेविंग होगी, उसको डिज़ायर होगी जूसी थिंग्स की, कि जूसेस मिलें, फ्रेश जूसेस मिलें, और जो सावर थिंग्स हैं, खट्टी चीज़ें हैं, उनकी डिज़ायर होगी। इसके अलावा डिज़ायर होगी इसको स्पेशली कोल्ड मिल्क की, ठंडा दूध पीना बहुत पसंद होगा फॉस्फोरिक एसिड को।
जब भी माउथ का एग्जामिनेशन करेंगे तो आपको मिलेगा कि इसके अंदर टंग जो है स्वेलन है और जो म्यूकस है वो फ्रोदी है, बहुत झाग वाला म्यूकस इसके अंदर गले में बन रहा है। सलाइवा बहुत फ्रोदी टाइप का होगा, जैसे नॉक्स मॉस्काटा में मिलता है, और टंग जो है स्वेलन मिलेगी, सूजन आ जाएगी जीभ के अंदर। इसके अलावा एक सिम्टम वो और बताएगा कि अक्सर करके बोलने में या खाना खाने में उसकी दांत जीभ के बीच में अचानक आ रही, जब से इसको फीवर आया है तब से। तो बाइट्स टंग इनवॉलेंटरली ये आपको सिम्टम इसके अंदर मिलेगा। ये हुआ फॉस्फोरिक एसिड। इस ग्रुप के अंदर चिली थर्स्टी में सबसे लास्ट मेडिसिन अब बची है हमारे पास, दैट इज स्ट्रेमोनियम। स्ट्रेमोनियम जब भी आपके पास आएगा तो डरा, सहमा और फियरफुल होगा। इसके साथ में वो अपना बच्चा होगा तो ज़रूर माँ के साथ में माँ की उंगली पकड़ के या किसी चीज़ को पकड़ के ग्रैस्प करके रखेगा। इसके साथ जब भी आप उसका चेक करेंगे आप उसके माउथ को, तो आपको ड्राई माउथ मिलेगा, अल्टरनेट विथ विसिड सलाइवा। खूब सारा सलाइवा आपको कभी दिखेगा, कभी बिल्कुल ड्राई दिखेगा। चीज़ों को सोलो नहीं कर पाएगा, जैसे ही सोलो करने की कोशिश करेगा अचानक उसको फंदे लगेंगे और रेड सर्कमसाइज चीक्स दिखेंगे, चीक्स इसके अचानक से रेड हो जाएंगे। जैसा मैंने बताया था, चेहरे पे भय पूरा पूरा दिखेगा, expression of terror on face. तो ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं आपको स्ट्रेमोनियम में। अब दोस्तों ये तो हो गया चिली एंड थर्स्टी। अब बात करते हैं अगर पेशेंट चिली और थर्स्टलेस है, इसके साथ में उसको प्यास बिल्कुल नहीं है, तो हमारे पास सिर्फ तीन रेमेडीज़ हैं, Ignatia, nux moschata and sepia. तो बहुत आसान है, इग्निशिया को देख लेते हैं पहले से। तो इग्निशिया अगर आपके पास लेके आता है patient, Ignatia patient chilly thirstless और Viral Fever अगर लेके आया है, तो आप देखोगे वो जब भी आपसे बात करेगा तो थोड़ी थोड़ी देर पे लंबी लंबी आहें भरेगा। दिस इज साइंग। ये साइंग आपको दिखेगी। समटाइम्स बहुत तेज फीवर में मॉर्निंग भी मिलती है, लेकिन साइंग बहुत कॉमन है। इसका टेस्ट जो है वो खट्टा होगा, सावर होगा मुंह का, और जो सॉलिड चीज़ें हैं उनको तो ये खाना पसंद करेगा क्योंकि उसमें थोड़ा सा इसको आराम महसूस होगा। लेकिन इसके अलावा कुछ भी जैसे ही ये अंदर लेगा तो इसको दिक्कत होगी, पेन फील होगा थ्रोट में, और इसको गले में हमेशा ये लगेगा कि कुछ फंसा हुआ है, feeling of lump in the throat. ये सिम्टम आपको इग्निशिया में मिलेंगे। सैड डिप्रेसिव हो जाएगा जिस समय इसको ये फीवर आएगा। तो दैट इज इग्निशिया।
इसके बाद नक्स वोमिका, नक्स मोस्काटा, सॉरी, ये नक्स मोस्काटा पहले भी हम देख चुके हैं, वही सिम्टम सारे मिलने वाले हैं। स्लीप ओवर पावरिंग इसके अंदर मिलेगी, कॉटनी सलाइवा, बहुत फ्रोदी कॉटनी सलाइवा आपको मिलेगा। इसके अलावा जो टंग है वो बहुत ड्राई होगी, इतनी ड्राई होगी कि आपकी palate, roof of the palate से चिपक जाएगी, उससे स्टिक कर जाएगी, अडहेर कर जाएगी। तो ये बहुत कॉमन सिम्टम है जो नक्स मॉस्काटा में मिलता है। ऐसा अगर कुछ है तो no doubt nux moschata is your remedy. Last इस ग्रुप के अंदर जो रेमेडी हमारी बची है, अगर कोई Viral Fever लेके आया है, चिली है, थर्स्टलेस है, तो that is सीपिया। सीपिया अगर है तो इंडिफरेंस मिलेगा। इंडिफरेंट में कैसे पहचानेंगे? आप कुछ बात कर रहे हैं, आपका कोई रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, पेशेंट कभी ये नहीं बताएगा कि मुझे कुछ तकलीफ़ है, चुपचाप पड़ा रहेगा, कोई ना खाने की चीज़ मांग रहा है, ना किसी को पसंद कर रहा है, कोई पास बैठे, ये सारी चीज़ें आपको इंडिफरेंस में मिलेंगी। टंग जब भी आप इसकी चेक करेंगे तो वाइट कोटेड टंग मिलेगी, टेस्ट एकदम चला जाएगा, टेस्ट इसमें मिलेगा नहीं। समटाइम्स टेस्ट मिलता है सॉल्टी, कभी-कभी सॉल्टी मिलेगा या फिर टेस्ट फील ही नहीं होगा। और इसके अलावा हम देखते हैं इनके अंदर डिज़ायर बढ़ जाती है एसिडिक चीज़ों की, डिफरेंट टाइप, जैसे पानी पूरी खाना, गोलगप्पे खाने का मन करेगा, या अचार, डिफरेंट टाइप के अचार खाने का मन करेगा। तो दोस्तों अगर ये सिम्टम आपको मिल रहे हैं और पेशेंट Viral Fever लेके चिली थर्स्टलेस रेमेडी के चिली थर्स्टलेस, अ, सिम्टम उसके अंदर है, तो नो डाउट ये सीपिया हो सकता है। तो देखा हमने आज के इस पूरे एपिसोड के अंदर किस तरीके से हम चार्ट को hot thirsty, hot thirstless, chilly thirsty, chilly thirstless में तोड़ के इनके डिफरेंट रेमेडीज़ को हम समझ, समझ के और उसको अप्लाई कर सकते हैं। इस चार्ट को आप ज़रूर इस्तेमाल करिएगा, बहुत मज़ेदार चार्ट है, आपको कुछ ही दिन में याद हो जाएगा, सारे सिम्टम्स याद हो जाएंगे, दोबारा देखने की चार्ट को ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी प्रिस्क्राइबिंग बहुत फास्ट हो जाएगी दोस्तों। और इस प्रिस्क्राइबिंग के साथ श्योर शॉट रिजल्ट भी मिलते हैं। ये मेरा अपना जांचा परखा हुआ चार्ट है, आप इसे यूज़ करिएगा, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा अगर आपने डायरिया के चार्ट्स को यूज़ करके उसके, अ, रिजल्ट देखे हों इधर बीच में, तो मुझे ज़रूर फीडबैक दिया करिए। आपके फीडबैक के लिए मेरा इंतज़ार रहता है। और जिन दोस्तों को, अ, ये Viral Fever का चार्ट चाहिए वो Morning Mantra पे telegram group ज्वाइन कर लें, उसका लिंक मैंने सब, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से आप, अ, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे ये चार्ट मैं आप डाल दूँगा और वहाँ पर ही मुझे अपने फीडबैक भी दीजिए, यहाँ पर भी दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। चलिए मिलते हैं अगले Morning Mantra के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।